Hello everyone, welcome back to Vanshika's classes. Last video में हमने Epithelial Tissues के बारे में पढ़ा था। ANIMAL TISSUES हम पढ़ रहे थे, तो हमने ANIMAL TISSUES का फर्स्ट पार्ट मतलब कि Epithelial Tissues के बारे में पढ़ा था पिछली वीडियो में। आज की वीडियो में हम ANIMAL TISSUES का सेकंड पार्ट कवर करेंगे, Connective Tissues। क्या होते हैं Connective Tissues? Connective Tissues हम उन टिश्यूज़ को कहते हैं जो डिफरेंट डिफरेंट टिश्यूज़ को सपोर्ट करते हैं और कनेक्ट करते हैं अलग-अलग टिश्यूज़ को। अलग-अलग टिश्यूज़ और ऑर्गन्स को जो सपोर्ट करते हैं और कनेक्ट करते हैं उनको हम Connective Tissues बोलते हैं। ये हमारी बॉडी में वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं और ये मीजोडर्म से जर्मिनेट होते हैं। तीन जर्मिनल लेयर्स होती है ना एम्ब्रियो में, थ्री जर्मिनल लेयर्स होती हैं एम्ब्रियो में। कौन-कौन सी? एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म। तो जो Connective Tissues होते हैं वो मीजोडर्म वाली जर्मिनल लेयर से बनते हैं, ये ध्यान रखना है। और जो प्रोटीन फाइबर्स सिक्रीट होते हैं ना सेल्स के द्वारा, तो प्रोटीन फाइबर्स का जो इंट्रासेल्यूलर फ्रेमवर्क होता है उनमें कुछ सेल्स प्रेजेंट होती हैं जिनसे ये टिश्यूज बनते हैं। कोलाजन और इलास्टिन फाइबर्स होते हैं जो कि ये सिक्रीट करते हैं, और एक थिन जेल, पॉलीसैकेराइड्स का एक थिन जेल भी सिक्रीट होता है। और ये फाइबर्स कोलाजन और इलास्टिन और ये पॉलीसैकेराइड्स का थिन जेल जो होता है ना, ये मैट्रिक्स बनाते हैं या फिर ग्राउंड सब्सटेंस बनाते हैं। जो Connective Tissues होती हैं उनकी इलास्टिसिटी, फ्लेक्सिबिलिटी और स्ट्रेंथ इन फाइबर्स की वजह से ही होती हैं। कौन से फाइबर्स? कोलाजन और इलास्टिन की वजह से ही Connective Tissues की इलास्टिसिटी होती है, फ्लेक्सिबिलिटी होती है और स्ट्रेंथ होती है। Functions and types of connective tissues depend on the nature of the intracellular substance present.
अब हम पढ़ेंगे इन फाइबर्स के टाइप्स। टाइप्स पढ़ेंगे फाइबर्स के। तीन टाइप्स के होते हैं कनेक्टिव टिश्यू के फाइबर्स। पहले हम पढ़ेंगे कोलाजन फाइबर्स के बारे में। ये फाइबर्स कोलाजन प्रोटीन के बने हुए होते हैं, नाम से ही याद रहता है ये चीज़। कोलाजन फाइबर्स कोलाजन प्रोटीन से बने हुए होते हैं। और ये, ये बात याद रखनी है कि कोलाजन फाइबर्स जो होते हैं इनकी हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है और ये फ्लेक्सिबल होते हैं कोलाजन फाइबर्स। अब पढ़ते हैं इलास्टिक फाइबर्स के बारे में। ये किस प्रोटीन के बने हुए होते हैं? इलास्टिन प्रोटीन के बने हुए होते हैं इलास्टिक फाइबर्स। और ये एक नेटवर्क बनाते हैं जो कि एक रबर बैंड की तरह स्ट्रेच हो सकता है। नाम से ही पता चल रहा है कि ये इलास्टिक होते हैं और ये ऐसा नेटवर्क बनाते हैं कि ये स्ट्रेच हो सकता है रबर बैंड की तरह। और फिर जब फोर्स रिमूव करते हैं तो ये अपनी ओरिजिनल शेप को भी रिटेन कर लेते हैं, ओरिजिनल शेप और साइज को रिटेन कर लेते हैं ये फाइबर्स। फिर आते हैं रेटिकुलेट फाइबर्स। रेटिकुलेट फाइबर्स में कौन-कौन से प्रोटीन्स होते हैं? कोलाजन भी होता है और ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं। इसका नेटवर्क जो होता है ना, रेटिकुलेट फाइबर्स का नेटवर्क बहुत ही थिन होता है और डेलिकेट होता है। नेबरिंग Connective Tissues को ये ज्वाइन करते हैं, ये इनका फंक्शन है। Reticulate fibres neighbouring connective tissues को ज्वाइन करते हैं। डिफरेंट टाइप्स के Connective Tissues में डिफरेंट टाइप्स की सेल्स प्रेजेंट होती हैं। ये जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की सेल्स प्रेजेंट होती है ना कनेक्टिव टिश्यू में, ये डिफरेंट टाइप्स के फाइबर्स भी सिक्रीट करती हैं और मैट-, मैट्रिक्स भी सिक्रीट करती हैं। तो कुछ सेल्स हैं जो, अ, Connective Tissues में प्रेजेंट होती है ना, डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स की सेल्स, तो उनमें से कुछ सेल्स हैं फाइब्रोब्लास्ट हो गए, एडिपोज सेल्स। फाइब्रोब्लास्ट्स और एडिपोज सेल्स जो होता है ना वो स्टेशनरी होता है, मूव नहीं करते। और जो मैक्रोफेजेस होते हैं, मास्ट सेल्स होते हैं, मोनोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स, ये माइग्रेट करते रहते हैं। तो हम पढ़ेंगे फाइब्रोब्लास्ट्स के बारे में। फाइब्रोब्लास्ट डेवलपिंग टिश्यूज़ में प्रेजेंट होते हैं और ये वुंड हीलिंग में इनका रोल होता है, ये बात ध्यान रखनी है। फाइब्रोब्लास्ट्स वुंड हीलिंग में इंपॉर्टेंट रोल होता है इनका।
और इनकी शेप होती है स्पिंडल शेप्ड और ये कोलाजन फाइबर्स के बीच में प्रेजेंट होते हैं। जो हमने अभी पढ़ा ना फाइबर्स के टाइप्स, तो कोलाजन फाइबर्स वाले जो फाइबर्स होते हैं उन फाइबर्स के बीच में प्रेजेंट होते हैं फाइब्रोब्लास्ट्स और ये वुंड हीलिंग में हेल्प करते हैं और ये एक सब्सटेंस को सिक्रीट करते हैं ट्रिप्टोकोलाजन। ट्रिप्टोकोलाजन के अलावा भी सब्सटेंसेस इसके द्वारा सिक्रीट होते हैं। फिर आते हैं मैक्रोफेजेस। फाइब्रोब्लास्ट्स का डायग्राम ये है, ये गोल्जी एपरेटस है। तो ये फाइब्रोब्लास्ट्स का डायग्राम है बच्चा, इस तरह का होता है फाइब्रोब्लास्ट। ये न्यूक्लियस है, ये कोलाजन फाइबर्स हैं, कोलाजन फाइबर्स के बीच में प्रेजेंट होता है। अब हम पढ़ेंगे मैक्रोफेजेस के बारे में। मैक्रोफेजेस को हम स्कैवेंजर सेल्स के नाम से भी जानते हैं। ये Connective Tissues में ऐसे ही घूमते रहते हैं, स्टेशनरी तो नहीं होते हैं, ये माइग्रेटिंग सेल्स होते हैं। ये मैक्रोफेजेस जो होते हैं ये Connective Tissues में माइग्रेट करते रहते हैं और डेब्रिस को क्लीन अप करते हैं ये, और बैक्टीरिया को रिमूव करते हैं और एंटीजन्स जो प्रेजेंट होते हैं फॉरेन एंटीजन्स उनको रिमूव करते हैं ये फैगोसाइटोसिस के द्वारा। फैगोसाइटोसिस के द्वारा ये क्लीनिंग का काम करते हैं, डेब्रिस को क्लीन करते हैं, बैक्टीरिया को रिमूव करते हैं और एंटीजन्स को रिमूव करते हैं। ये है मैक्रोफेज का डायग्राम। मैक्रोफेज का डायग्राम है ये, इस तरह का होता है मैक्रोफेज और माइग्रेट करता रहता है ये। इसमें लाइसोसोम प्रेजेंट होते हैं, न्यूक्लियस, फैगोलाइसोसोम होते हैं, फैगोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्जी एपरेटस। अब हम पढ़ेंगे Connective Tissues के टाइप्स। Connective Tissues के थ्री टाइप्स होते हैं। फर्स्ट है loose connective tissue. Loose connective tissue हमारी बॉडी में वहाँ वहाँ प्रेजेंट होते हैं जहाँ पर इलास्टिसिटी भी रिक्वायर्ड होती है और सपोर्ट भी रिक्वायर्ड होता है, जैसे कि ब्लड वेसल्स में प्रेजेंट होते हैं, नर्व्स में, मसल्स में, यहाँ यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं loose connective tissues. Loose connective tissues skin के नीचे एक लेयर होती है, subcutaneous layer. Subcutaneous layer form करते हैं।
और जो ये लूज Connective Tissues होते हैं ना, इसमें फाइबर्स और सेल्स जो प्रेजेंट होती हैं वो लूजली अरेंज्ड रहती हैं सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स में। ये अलग-अलग ऑर्गन्स के बीच में एज अ फिलिंग भी काम करती हैं और एक शॉक एब्जॉर्बर के रूप में भी काम करती हैं और reservoir for salt and fluid के रूप में भी काम करते हैं loose connective tissues. Loose connective tissues के कुछ एग्जाम्पल्स पढ़ लेते हैं बच्चों। फर्स्ट है एरियोलर टिश्यू। ये स्किन के नीचे प्रेजेंट होता है और एपिथेलियम को सपोर्ट करता है। जैसे हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था ना कि एपिथेलियम, एपिथेलियम टिश्यूज जो होते हैं वो स्किन का, स्किन की जो आउटर लेयर होती है वो फॉर्म कर, उसको फॉर्म करते हैं। तो उस लेयर को एपिथेलियम टिश्यूज जो होती है ना, एपिथेलियम टिश्यूज जो होते हैं उसको सपोर्ट करते हैं एरियोलर टिश्यू। एरियोलर टिश्यू में रैंडमली डिस्ट्रीब्यूटेड फाइबर्स होते हैं, फाइब्रोब्लास्ट्स होते हैं, मास्ट सेल्स होती हैं और मैक्रोफेजेस होते हैं। एब्डोमिनल कैविटी में जो ऑर्गन्स प्रेजेंट होती हैं उसको सपोर्ट करते हैं ये एरियोलर टिश्यू। और मसल फाइबर्स के बीच में जो स्पेसेस होते हैं उसको फिल करते हैं। और ब्लड और लिम्फ वेसल्स जो होते हैं उसके अराउंड भी ये रैप होते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है एडिपोज टिश्यू। ये भी स्किन के नीचे प्रेजेंट होता है और ये क्या करता है, फैट को स्टोर करता है और ये शॉक एब्जॉर्बर के रूप में काम करता है और बॉडी का जो टेम्परेचर है कोल्ड एनवायरनमेंट्स में मेंटेन करके रखता है ये। जैसे कि, अ, वेल होती है, वेल, अ, ठंडे पानी में रहती है ना, जैसे, अ, ओशियन होता है, ओशियन में रहती है वेल, तो वहाँ का अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा डिक्रीज़ हो जाए तो तब भी ये, अ, कोल्डर एनवायरनमेंट्स में बॉडी का जो टेम्परेचर है उसको मेंटेन ही करके रखता है। तो इसलिए जो होता है, जो वेल होती हैं उस, उसका ब्लबर होता है, वहाँ पर एडिपोज टिश्यूज़ प्रेजेंट होते हैं, तो इसलिए कोल्ड टेम्परेचर का ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है वेल्स पर। वाइट एडिपोज टिश्यूज़ जो होते हैं वो किडनीज़ को प्रोटेक्ट करते हैं। ये बात याद रखनी है बच्चों कि किडनीज़ को प्रोटेक्ट कौन से टिश्यूज़ करते हैं, वाइट एडिपोज टिश्यूज़। और ये वाइट एडिपोज टिश्यूज़ जो होते हैं वो हमारी जो आइज़ होती हैं उसके बैक पर भी प्रेजेंट होते हैं और कैमल के हम्प में प्रेजेंट होते हैं और वेल्स के ब्लबर में प्रेजेंट होते हैं।
फिर नेक्स्ट है brown adipose tissues. Brown adipose tissues जो होते हैं वो इन्फेंट्स में प्रेजेंट होते हैं, पोलर बियर्स में प्रेजेंट होते हैं, पेंगुइन्स में और जो कोल्ड रीजन्स में रहते हैं उन एनिमल्स में प्रेजेंट होते हैं। फिर है reticular connective tissue. Reticular connective tissue reticular fibres का बना होता है। रेटिकुलर फाइबर्स हमने पढ़े थे ना अभी थोड़ी देर पहले, कौन कौन से प्रोटीन्स होते हैं रेटिकुलर फाइबर्स में? एक तो कोलाजन होता है और ग्लाइकोप्रोटीन। तो रेटिकुलर Connective Tissues जो होते हैं वो रेटिकुलर फाइबर्स के बने हुए होते हैं और ये जो हमारा ऑर्गन्स होते हैं ना, जैसे लिवर हो गया, उसके इंटरनल फ्रेमवर्क को सपोर्ट करते हैं और लिम्फ नोड्स को और स्प्लीन को। सेकेंड टाइप है Connective Tissues का dense connective tissues. Dense connective tissues, dense connective tissues में जो फाइब्रोब्लास्ट सेल्स और फाइबर्स होते हैं ना वो कॉम्पैक्टली पैक्ड होते हैं। लूज Connective Tissues में तो लूजली प्रेजेंट थे ना मैट्रिक्स में, पर डेंस Connective Tissues में कॉम्पैक्टली पैक्ड होते हैं। और इनका मेन फंक्शन क्या होता है, ये सपोर्ट करते हैं और ट्रांसमिट करते हैं मैकेनिकल फोर्सेस को। ये लूज Connective Tissues से कम फ्लेक्सिबल होते हैं और, और बच्चों on the basis of arrangement of collagen fibres they are of two types. Collagen fibres का जो अरेंजमेंट होता है ना इनमें, वो दो टाइप्स का होता है। तो उस बेसिस पर डेंस Connective Tissues के दो टाइप्स हैं। पहला है dense regular tissue. Dense regular tissue में जो फाइबर्स का ओरिएंटेशन होता है वो रेगुलर होता है, नाम से ही पता चल रहा है। Collagen fibres are present between collagen fibres are present between parallel running bundles of fibres. Regular arrangement enhances tensile strength. Regular arrangement की वजह से टेंसाइल स्ट्रेंथ बढ़ जाती है and poses resistance to stretching and, uh, stretching in the direction of orientation of fiber. Example, tendons and ligaments. Dense regular tissues के एग्जाम्पल्स हैं टेंडन्स और लिगामेंट्स। टेंडन्स और लिगामेंट्स के बारे में हम अभी पढ़ेंगे।
फिर है डेंस रेगुलर टिश्यू। ये डेंस Connective Tissues का सेकंड पार्ट है, सेकंड टाइप है। इसमें कोलाजन के अलावा और भी फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं जो इर्रेगुलरली ओरिएंटेड रहते हैं। नाम से ही पता चल रहा है इर्रेगुलरली रहते हैं oriented. Irregular orientation uniform strength देता है हर डायरेक्शन में, और फाइबर्स मेश लाइक नेटवर्क बनाते हैं। और ये कहाँ पर प्रेजेंट होता है? स्किन की डर्मिस में, स्किन की डर्मल लेयर में प्रेजेंट होता है ये। थर्ड टाइप है specialised Connective Tissues। Connective Tissues का थर्ड टाइप पढ़ेंगे अब हम, specialised Connective Tissues। Specialised Connective Tissues होते हैं जैसे कि कार्टिलेज होते हैं जो हमारे ईयर में प्रेजेंट होती हैं, और बोन्स जो होते हैं ना, ये हेल्प करते हैं करेक्ट पोस्चर को मेंटेन करने में और इंटरनल ऑर्गन्स को सपोर्ट देने में। तो ये स्पेशलाइज्ड Connective Tissues की कैटेगरी में आते हैं। ब्लड और लिम्फ जो होते हैं वो फ्लूइड Connective Tissues होते हैं। ब्लड और लिम्फ भी Connective Tissues हैं बच्चों, और ब्लड और लिम्फ फ्लूइड Connective Tissues होते हैं जो बॉडी में सर्कुलेट होते हैं और helps in interaction and communication among the organs. अब पढ़ेंगे टेंडन्स और लिगामेंट्स के बारे में। टेंडन्स और लिगामेंट्स में कंफ्यूज नहीं होना है। टेंडन्स तो बोन्स को स्केलेटल मसल्स से जॉइन करता है, और जो लिगामेंट्स होते हैं वो दो बोन्स को जॉइन करता है। ये बात ध्यान रखनी है बच्चों, वरना ये कंफ्यूज करता है। याद रखना है कि टेंडन्स जो होते हैं वो मसल को, टेंडन्स जो होता है ना वो बोन्स को स्केलेटल मसल्स से जॉइन करता है, और जो लिगामेंट्स होते हैं वो बोन को दूसरी बोन से जॉइन करता है। जैसे कि फिगर में देख सकते हैं, ये मसल है, ये मसल है और ये बोन है, ये टेंडन है। ये बोन को और मसल को कनेक्ट कर रहा है, और ये लिगामेंट है, ये इस बोन को, इस वाली बोन को इस वाली बोन से ज्वाइन कर रहा है। तो बोन को बोन से ज्वाइन करा तो लिगामेंट है ये। ये बात याद रखनी है बच्चों।
अब पढ़ेंगे कार्टिलेज के बारे में। कार्टिलेज मोस्टली एम्ब्रियोनिक स्टेज में प्रेजेंट होता है और सपोर्टिंग स्केलेटन के तरह काम करता है। एक एडल्ट में ज़्यादातर कार्टिलेज जो होता है वो बोन्स से रिप्लेस हो जाता है, पर एडल्ट्स में भी कुछ कार्टिलेजेस प्रेजेंट होती हैं, जैसे कि ह्यूमंस में ये वर्टिब्रल कॉलम में प्रेजेंट होती हैं, एक्सटर्नल ईयर में प्रेजेंट होती हैं, नोज़ में प्रेजेंट होती हैं। ये कार्टिलेज होती हैं बच्चों, ईयर में प्रेजेंट होती हैं कार्टिलेज। और कार्टिलेज भी तीन टाइप्स के होते हैं, हाइलिन कार्टिलेज, इलास्टिक कार्टिलेज और फाइब्रो कार्टिलेज। कार्टिलेज में कौन सी सेल्स प्रेजेंट होती हैं? कॉन्ड्रोसाइट्स। ये बात याद रखनी है, कॉन्ड्रोसाइट्स होती हैं कार्टिलेज की सेल्स। कॉन्ड्रोसाइट्स जो मैट्रिक्स सिक्रीट करती हैं, रबरी मैट्रिक्स सिक्रीट करती हैं। तो chondrocytes cells are enclosed in a hard rubbery matrix secreted by them. इनमें कोलाजन फाइबर्स भी प्रेजेंट होते हैं। कोलाजन फाइबर्स प्रेजेंट होने की वजह से इनकी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, कार्टिलेज की स्ट्रेंथ बढ़ जाती है कोलाजन फाइबर्स की प्रेजेंस की वजह से। और कॉन्ड्रोसाइट्स कहाँ पर प्रेजेंट होती हैं? कार्टिलेज में कॉन्ड्रोसाइट्स होती हैं और वो कैविटीज़ में प्रेजेंट होती हैं। इन कैविटीज़ को हम क्या कहते हैं? लैक्यूने। लैक्यूने नाम की कैविटीज़ में प्रेजेंट होती हैं कॉन्ड्रोसाइट्स। ये या तो दो चार सेल्स के ग्रुप में प्रेजेंट होती हैं या फिर एक एक सेल के ग्रुप में प्रेजेंट रहती हैं। ये कार्टिलेज इलास्टिसिटी भी पजेस करती हैं और फर्म भी होती हैं। इसमें ब्लड सप्लाई, ब्लड वेसल्स नहीं होते और लिम्फ वेसल्स भी नहीं होते, नर्व्स भी नहीं होते। अब पढ़ेंगे बोन्स के बारे में। बोन सबसे हार्ड कनेक्टिव टिश्यू है। Bone is the hardest connective tissue और ये बॉडी की शेप और पोस्चर को मेंटेन करता है और इंटरनल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करता है। इसमें कोलाजन फाइबर्स बहुत होते हैं, कोलाजन फाइबर्स में रिच होती हैं बोन्स और कैल्शियम प्रेजेंट होती हैं। कैल्शियम की वजह से स्ट्रेंथ मिलती है बोन्स को। तो जैसे बोन्स होती हैं वो शेप और पोस्चर मेंटेन करती हैं बॉडी का। तो बच्चों आप खुद सोच सकते हैं अगर हम, हमारा स्केलेटन ना होता तो बॉडी का पोश-, कुछ पोस्चर ही ना होता, पता नहीं कैसी होती फिर बॉडी, ना तो कुछ शेप होती बॉडी की, फिर ना पोस्चर होता। और ये इंटरनल ऑर्गन्स को, अ, प्रोटेक्ट करती हैं, जैसे कि हमारा ब्रेन है, ब्रेन स्कल में रहता है ना, स्कल जो होती है, स्कल वो ब्रेन को प्रोटेक्ट करती हैं। तो जैसे, अ, कार्टिलेज की सेल्स थी कॉन्ड्रोसाइट्स, तो बोन्स की जो सेल्स होती है ना उनको हम ऑस्टियोसाइट्स कहते हैं। ये भी, अ, कैविटीज़ में प्रेजेंट होती हैं, लैक्यूने में प्रेजेंट होती हैं और मैट्रिक्स सिक्रीट करती हैं। जैसे कार्टिलेज में ब्लड सप्लाई नहीं थी, इसमें सब्सटैंशियल ब्लड सप्लाई होती है, बोन्स में सब्सटैंशियल ब्लड सप्लाई होती है। ओस्टियोसाइट्स की जो साइटोप्लाज्मिक एक्सटेंशंस होती हैं वो टाइनी टाइनी चैनल्स बनाती हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, कैनालिकुलाई। कैनालिकुलाई का क्या फंक्शन होता है, ये ओस्टियोसाइट्स और कैपिलरीज में कम्युनिकेशन बनाए रखती हैं। कैनालिकुलाई ऑस्टियोसाइट्स और कैपिलरीज में कम्युनिकेशन में हेल्प करती हैं। और जो बोन मैरो होता है ना बच्चों, वो दो टाइप्स का होता है, एक येलो मैरो और एक रेड मैरो। तो बोन में सेंट्रल मैरो कैविटी होती है जहाँ पर बोन मैरो प्रेजेंट होता है। ये जो सेंट्रल कैविटी होती है ये स्पंजी टिश्यूज़ की बनी हुई होती है जिसको हम मैरो कहते हैं। येलो बोन मैरो जो होता है उसमें फैट प्रेजेंट होता है और जो रेड बोन मैरो होता है वो ब्लड सेल्स को प्रोड्यूस करता है। डायग्राम में देख सकते हैं बच्चों, ये एक बोन रिप्रेजेंट की हुई है, इस तरह की बोन होती है, यहाँ पर बोन मैरो प्रेजेंट होता है। सेंट्रल कैविटी होती है जहाँ पर बोन मैरो प्रेजेंट होता है। ये, ये है येलो बोन मैरो, ये रेड बोन मैरो प्रेजेंट है। अब हम पढ़ेंगे फ्लूइड Connective Tissues के बारे में, ब्लड के बारे में पढ़ेंगे थोड़ा सा। ब्लड अलग-अलग टाइप्स की सेल्स और प्लाज्मा का बना हुआ होता है। तो ब्लड में एक तो वाइट ब्लड सेल्स प्रेजेंट होती हैं, रेड ब्लड सेल्स प्रेजेंट होती हैं, प्लेटलेट्स प्रेजेंट होती हैं और प्लाज्मा। जो वाइट ब्लड सेल्स होती हैं, वाइट ब्लड सेल्स को हम ल्यूकोसाइट्स भी बोलते हैं। और जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं उसको हम एरिथ्रोसाइट्स बोलते हैं। और जो प्लेटलेट्स होती हैं, प्लेटलेट्स को हम थ्रोम्बोसाइट्स भी कहते हैं। आरबीसीज में हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है और आरबीसीज का फंक्शन होता है ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करना। White blood cells defence system create करते हैं और फॉरेन एंटीजेंस से प्रोटेक्ट करते हैं W W B Cs. Platelets blood clotting में इंपॉर्टेंट होती हैं और प्लाज्मा में प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं, water, hormones, salts etcetera. Plasma proteins, water, hormones, salts को डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में ट्रांसफ़र करता है। डायग्राम में देख सकते हैं प्लाज्मा होता है, प्लाज्मा में अमाइनो एसिड्स प्रेजेंट होते हैं, nutrients, proteins, nitrogenous wastes, electrolytes, gases. और ब्लड प्रोटीन्स जैसे कि एल्बुमिन, फाइब्रिनोजन, ग्लोबुलिन प्रेजेंट होते हैं। फॉर्म्ड एलिमेंट्स होते हैं जैसे कि ल्यूकोसाइट्स मतलब वाइट ब्लड सेल्स, एरिथ्रोसाइट्स मतलब आरबीसीज और प्लेटलेट्स प्रेजेंट होती हैं। और जो वाइट ब्लड सेल्स होती हैं ना, वो दो टाइप्स की होती हैं, ग्रेनुलोसाइट्स और ए ग्रेनुलोसाइट्स। ग्रेनुलोसाइट्स के एग्जाम्पल्स हैं न्यूट्रोफिल्स, बेसोफिल्स और ईओसिनोफिल्स। ईओसिनोफिल्स और ए ग्रेनुलोसाइट्स होते हैं लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट्स। अब लिम्फ के बारे में पढ़ेंगे। लिम्फ ट्रांसपोर्ट करता है एब्जॉर्ब्ड फैट को ब्लड में। ये उस एब्जॉर्ब्ड फैट को ब्लड में ट्रांसपोर्ट करता है जो कि ब्लड स्ट्रीम में डायरेक्टली नहीं जा सकता। लिम्फ में डब्ल्यू बी सीज प्रेजेंट होती हैं लिक्विड मैट्रिक्स में, वाइट ब्लड सेल्स प्रेजेंट होती हैं और ये टॉक्सिन्स से टॉक्सिन्स रिमूव करने में हेल्प करता है और वेस्ट मटेरियल्स को रिमूव करने में हेल्प करता है। और जो वाइट ब्लड सेल्स प्रेजेंट होती हैं ना लिम्फ में, वो इन्फेक्शन से फाइट करने में हेल्प करती हैं। तो बच्चों ये था Connective Tissues का टॉपिक। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे मस्कुलर टिश्यूज़ के बारे में।